खबरों में आगे बात करते हैं जहां पर ढोंगी बाबा का खुला है एक और बड़ा राज। सत्संग स्थल पर मोबाइल ले जाने की अनुमति नहीं और सत्संग स्थल पर श्रद्धालुओं के मोबाइल छीने गए हैं। काली पोशाक में बाबा के वॉलंटियर ने श्रद्धालुओं के फोन छीने हैं। किसी भी श्रद्धालु के पास फोटो या वीडियो नहीं क्लिक करने देते हैं। सत्संग स्थल पर घायलों के परिजनों ने बताया है, ढोंगी बाबा के वॉलंटियरों ने भी यहां पर महिलाओं को जबरन धकेला है। ढोंगी बाबा पर पहले महिला से यौन शोषण का आरोप भी लगा है। ढोंगी बाबा पुलिस की खुफिया विभाग में तैनात था और इस दौरान आरोप लगने के बाद विभाग से निकाला गया था ये ढोंगी बाबा। तो बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं, जहां पर बता दें कि इस दौरान अगर बात करें तो यौन शोषण का आरोप भी लगा है ढोंगी बाबा पर और ढोंगी बाबा पुलिस की खुफिया विभाग में भी तैनात था। आरोप लगने के बाद विभाग से ये बाहर निकाला गया ढोंगी बाबा और ऐसे में उसके बाद बाबा का रूप धारण करके लोगों को गुमराह करता रहा है ये ढोंगी बाबा। और ऐसे में आपने देखा किस तरीके से हाथरस में यह हादसा हुआ। तो ढोंगी बाबा का खुला एक और बड़ा राज, सत्संग स्थल पर मोबाइल ले जाने की अनुमति नहीं। सत्संग स्थल पर श्रद्धालुओं के मोबाइल छीने गए। काली पोशाक में बाबा के वॉलंटियर ने श्रद्धालुओं के फोन छीने। किसी भी श्रद्धालु के पास फोटो या वीडियो नहीं क्लिक करने देते थे ये वॉलंटियर। जहां पर सत्संग स्थल पर घायलों के परिजनों से बात इस दौरान उन्होंने बताया है कि ढोंगी बाबा के वॉलंटियरों ने यहां पर महिलाओं को जबरन धकेला है। ढोंगी बाबा पर पहले महिला से यौन शोषण का आरोप भी लगा है। और इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी अतुल हमारे साथ में बने हुए हैं। अतुल, अगर बात करें क्योंकि ढोंगी बाबा को लेकर एक के बाद एक परत खुल रही है, अब ऐसे में यह भी है कि मोबाइल ले जाने की परमिशन नहीं होती थी, वहां पर जो वॉलंटियर मौजूद रहते थे वो श्रद्धालुओं के फोन ले लेते, यानी कि किसी भी तरीके का कोई भी सबूत नहीं।
देखिए, बिल्कुल कहा जा सकता है कि जिस तरह से ढोंगी बाबा के एक पर एक जो पत्ते खुलते हुए नजर आ रहे हैं, कहा जा सकता है कि ढोंगी बाबा किसी भी श्रद्धालु के साथ, किसी भी महिला के साथ या किसी व्यक्ति के साथ फोटो नहीं खिंचवाता था। अपने जो सहयोगी हैं उन्हीं के फोनों के द्वारा यहाँ पर फोटो खींचे जाते थे, कैमरे से फोटो खींचे जाते थे। श्रद्धालुओं के फोन छीने गए हैं। कहा जा सकता है कि किसी भी तरह से फोन की अंदर एंट्री नहीं थी। पुलिस विभाग के जो अधिकारी वहां पर तैनात किए गए थे, जो महिला पुलिस कांस्टेबल तैनात की गई थी, सभी के यहाँ पर फोन छीने गए थे। सबसे बड़ा सवाल, क्या बाबा गुमराह करना चाहता है, क्या पब्लिक के सामने आना नहीं चाहता है? कहा जा सकता है जिस तरह से सोशल मीडिया पर इस वक्त बाबा की फोटो वायरल हो रही है, बड़े राजनेताओं के साथ मंच साझा करते हुए फोटो वायरल हो रही है। अभी तक की अगर बात की जाए, किसी भी श्रद्धालु के साथ बाबा का एक फोटो नजर नहीं आया है। क्या चलता है सत्संग के नाम पर, क्या ढोंग चल रहा है, उसको लेकर के अगर बात की जाए तो कोई अभी तक मामला सामने नहीं आया है। लोगों का कहना है, जो पीड़ित है उनके परिवारजनों का कहना है कि ढोंगी बाबा ने सभी के फोन छिनवाए थे। कहीं ना कहीं अगर बात की जाए, ढोंगी बाबा के सत्संग में किसी को फोन ले जाने की अनुमति नहीं थी। वॉलंटियर जबरदस्ती महिलाओं को ढकेलते हुए नजर आए थे। तो कहा जा सकता है जिस तरह से यहां पर जो ढोंगी बाबा है उसके वॉलंटियरों ने महिलाओं को जबरन नाले में ढकेला। नाले में ढकेलने के बाद महिलाओं का जो आहत है, लगभग 108 महिला इस वक्त काल के मुंह में समा चुकी हैं। बात की जाए 122 लोगों की जान जा चुकी है, उसका जिम्मेदार कौन है? अभी तक अगर बात की जाए पुलिस मेहरबान है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए बाबा के जो सेवादार हैं वो बाबा पर जान झोंकने के लिए तैयार है। कहा जा सकता है जिस तरह से एससी वर्ग पर हाथरस हो, अलीगढ़ हो, एटा हो, कासगंज हो, बदायूं हो, आसपास के 5 से 6 जिले में बाबा एससी वोटर पर सबसे ज्यादा प्रभावी रहता है। कई पार्टियों की अगर बात की जाए यहाँ पर जनसभा करती है और बाबा जिसकी तरफ आशीर्वाद अपने कुर्सी से बैठ करके इशारा करता हुआ नजर आता है, समझिए उस पार्टी का उद्धार हो जाता है। उसी को लेकर के अगर बात की जाए कई बड़े राजनेता अभी तक सामने नहीं आए। लगातार अगर बात की जाए कई बड़े नेताओं की प्रतिक्रिया बाबा के पक्ष में आती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल, और अतुल, ऐसे में हमने देखा है कि इस हादसे को लेकर सबने बोला है, लेकिन बाबा को लेकर अभी तक किसी का भी बयान सामने नहीं आया कि इस बारे मामले में गिरफ्तारी होनी चाहिए, इस तरीके की घटनाएं नहीं होनी चाहिए।
वहीं कल उत्तर प्रदेश के
प्रशासन को घेरा गया है, सरकार को घेरा गया है, लेकिन अभी इस ढोंगी बाबा को लेकर किसी का भी बयान ऐसा सामने नहीं आया है।
देखिए बिल्कुल कहा जा सकता है कि बाबा के नाम पर कहीं ना कहीं प्रशासन पीछे हटता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि कई लाख वोटर बाबा के समर्थक हैं, ऐसी वोटरों पर प्रभाव है। और दूसरी तरफ अगर बात की जाए जिस तरह से कल सत्संग था, परसों सत्संग था, 80,000 लोगों की अनुमति ली जाती है, लेकिन 2.5 लाख से ज्यादा भीड़ वहां पर इकट्ठा होती है। तो कहा जा सकता है कि आसपास के कई जिले ऐसे हैं जहां पर बाबा का जो वोटर है, जो प्रभावित क्षेत्र है, जो एक वर्ग है, काफी बड़ी तादाद में है, जिसको लेकर के एससी कार्ड खेला जा रहा है। अभी तक की अगर बात की जाए सभी पार्टियों के बड़े नेताओं की बात की जाए, राजनेताओं की बात की जाए, बाबा चश्मा लगा करके बैठकर अपने सिंहासन पर सत्संग का प्रवचन देता हुआ नजर आता है। ढोंगी बाबा की अगर दूसरी तरफ की आपराधिक इतिहास देखा जाए, काफी बड़ा आपराधिक इतिहास है 2002 से और अभी तक की अगर बात की जाए 2024 तक बाबा का लंबा आपराधिक इतिहास रहा है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए महिला से यौन शोषण के आरोप लगे हैं। और एक सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर खुलकर आ रही है, जिस तरह से सत्संग में जो महिला आई थी उन महिलाओं को अंदर जाने से पहले उनके सभी कागजात, उनके मोबाइल, सभी चीजों को छीना गया। सवाल ये खड़ा होता है कि सत्संग में आने वालों से क्यों मोबाइल छीने गए? अगर बात की जाए क्यों खुफिया विभाग को अंदर नहीं जाने दिया, क्यों पुलिसकर्मियों को रोका गया, अंदर किसी को जाने की अनुमति नहीं थी। चारों तरफ से वहां पर सील किया जाता है, बल्ली लगाई जाती है और उसके बाद अगर बात की जाए तो सत्संग शुरू होता है, मुख्य द्वार एक बनाया जाता है। जब 80,000 की भीड़ वहां पर पहुंच रही है तो मुख्य द्वार एक क्यों बनाया गया? लगातार अगर सवालों की बात की जाए प्रशासन और बाबा से एक नहीं 1000 सवाल हैं, लेकिन अभी तक की अगर बात की जाए, लगभग अगर बात की जाए 36 घंटे से ज्यादा का वक्त बीत चुका है, बाबा की कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो बाबा का फरार होना बताया जा रहा है, मैनपुरी से भी बाबा फरार हो गया, लेकिन अभी तक जिस तरह से प्रशासन यहां पर लोगों को बताता हुआ नजर आ रहा है कि कार्रवाई की जाएगी। मुख्यमंत्री यहां पहुंचे, हाथरस पहुंचने के बाद मुख्यमंत्री ने भी कार्रवाई का आश्वासन दिया। प्रभारी मंत्री असीम अरुण ने कहा किसी को बख्शा नहीं जाएगा। जिस तरह से हादसा हुआ है, आने वाले वक्त में उत्तर प्रदेश में ऐसा कोई हादसा ना हो, इसको लेकर कमेटी गठित की गई है। और उसी के साथ अगर बात की जाए तो यहाँ पर न्यायिक जांच की बात आ रही है सामने, लेकिन सवाल।
बिल्कुल अतुल, और सभी को यह इंतजार है कि आखिरकार 122 लोगों की जो मौत हुई है उसके बाद बाबा पर क्या एक्शन लिया जाता है, क्यों लगातार तीसरा दिन है और तीसरे दिन में अब देखना होगा कि क्या पुलिस वाकई वहां तक पहुंच पाती है जहां तक बाबा छुपा हुआ है, या फिर पुलिस अभी भी गोलमोल चक्कर ही लगाती रहेगी। अतुल हमारे साथ में बने रहिए, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे। फिलहाल अभी तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।